जी नमश्कार एस्टो तक में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है 7 नुवंबर 2017 का राशी फल आईए से जानते हैं मेश राशी वालों को बहुत कुछ पालेने की तमन्ना है बहुत सारी इच्छा है मन में पर उतनी मेहनत नहीं नजर आ रहे हैं बस ये कमी है बहुत कुछ एक साथ करने की चाह में जैसे सब कुछ बिखरता चला जा रहा है रिशब राशी वालों का रिष्टों की और जुकाव बहुत है पर आप अपनों का ख्याल नहीं रख पा रहे हैं समस्या ये भी है कि आपके अपने विचार बहुत प्रबल हो रहे हैं जिसके चलते आप लोगों को समझ नहीं पा रहे हैं मिथुन राशी वालों को अपनी पारिवारिक परिस्थितियों को तो समझना ही पड़ेगा उसमें अपनों की बढ़ती हुई जरूरते भी शामिल हो सकती है मन को बहुत शांत करके अपनों की बात सुननी होगी आप करक राशीवालों के मन में बढ़ता हुआ संतोष आपको अपने काम से दूर कर सकता है अपने दोस्तों को खुश करने के प्यास में आप अपना ही नुकसान करते चले जा रहे हैं जो ठीक नहीं सिम राशीवालों के लिए पैसे की स्थिति ठीक है और आपकी जरूरते पूरी हो रहे हैं पर बढ़ती हुई जरूरतों को थोड़ा सा थाम लेने की भी जरूरत है करने राशीवाले ये समझ लें किसी भी चुनोती भरे समय में कुछ ज्यादा करने की जरूरत पड़ती है आपको भी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंके और कोई विकल्प है नहीं तुला राशीवाले भागे को आजमाने की कोशिश करेंगे तो नुकसान हो जाएगा अगर कामकाज में लगन कम हो जाएगी तो ये पैसे से भी बड़ा नुकसान होगा विष्चिक राशीवाले कुछ ऐसा सपना देख रहे हैं कि पैसे की स्तिती किसी चमतकार से बेहतर हो जाए अचानक फायदाय का सोचना अच्छी बात है पर अचानक नुकसान हो जाए तो बहुत तकलीफ होता है धनुराशीवालों के लिए कामकाज को आगे बढ़ाने के कई तरह के विकल्प है पर फिल हाल जिस रास्ते को चुना है उसी पे चलते चले जाए मन्जिल पर पहुंचने से पहले अपनी जिंदगी के रास्ते को बदल देना ठीक नहीं होगा मकर राशीवालों को हालात हर तरह से मदद करना चाहरे हैं पर आप फिर भी खुश नहीं है रिष्टों को प्रात्मिक्ता देना इस समय की जरूरत है जिसे आपको पूरा तो करना पड़ेगा ही तुम राशिवालों के सामने कही तरह की चुनाती है और आपकी महिनत विफल होती चली जा रही है आप सिर्फ ये सोच रहे हैं कि आपके चाहने वाले आपकी हर तरह से मदद करते चले जाएं मीन राशिवाले अपनों के लिए अच्छा सोचते हैं और इसके चलते जिन्दगी के खुशियां बनी रह सकते हैं अगर लोगों से तालमेल बनाय रखना है तो लोगों की गलती निकालने से तो आपको बचना ही पड़ेगा ये था जी आप सब का आज का राशिवाल मैं फिर हाजिर होंगा एक और एपिसोड के साथ और बात करेंगे आपके आने वाले पुलों की नमस्कार